अपने दुकानों पर ग्राहक कैसे जुटाएं, अपने दुकान पर ग्राहकों के तांता कैसे लगाएं। दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे हम अपनी दुकान को धकाधक चला सकते हैं। इसके लिए हम आपको कुछ टोटके बताएंगे और साथ ही साथ कुछ आधुनिक उपाय भी बताएंगे, तो बने रहिए इस वीडियो से अंत तक। यंत्र पूजन। हिंदू धर्म के अनुसार पूजन के समय यंत्रों का काफी महत्व होता है। यंत्रों का प्रभाव बहुत सकारात्मक होता है और इनको पूजने से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है व जीवन में सुख प्राप्त होता है। ऐसे में व्यापार में सफलता पाने के लिए आप व्यापार वृद्धि यंत्र का पूजन कर सकते हैं। इस यंत्र को शुभ मुहूर्त देखकर स्थापित करें। हर माह शुक्ल पक्ष में रविवार का दिन इस यंत्र की स्थापना के लिए शुभ माना जाता है। इस यंत्र की पूजा करते समय ओम श्री कलीम महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करें। रोजाना व्यापार वृद्धि यंत्र की पूजा करने से व्यापार में बढ़ोतरी होगी और आय के साधन बढ़ेंगे। गोमती चक्र। यह चक्रनुमा सफेद पत्थर होता है जो गोमती नदी में पाया जाता है। इसी कारण इसे गोमती चक्र कहते हैं। इस पत्थर को मां लक्ष्मी जी का रूप माना जाता है। व्यापार में वृद्धि के लिए गोमती चक्र का इस्तेमाल किया जा सकता है। अपने व्यवसाय के स्थान पर शुक्ल पक्ष में गुरुवार के दिन आप हल्दी और केसर से बारह गोमती चक्रों पर तिलक लगाकर एक कपड़े में बांध कर रख दें। चाहे तो इस कपड़े को आप चौखट पर लटका भी सकते हैं। ऐसा करने से व्यापार में जल्द ही वृद्धि होने लगेगी। दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे व्यापार वृद्धि के टोटके। आप निम्न टोटकों को भी अपनाकर अपने व्यापार में वृद्धि ला सकते हैं। कार्यस्थल या दुकान पर अंदर जाने से पहले अपना दाहिना हाथ जमीन पर लगाएं और उसके बाद मस्तक या हृदय पर लगाएं। ऐसा करने से आपको असीम लाभ प्राप्त होगा। व्यापार या कारोबार वृद्धि के लिए ये बहुत ही आसान उपाय है। व्यापार व कारोबार में वृद्धि के लिए लक्ष्मी नारायण के मंदिर में हर शुक्रवार गुड़ चना बांटे। मंदिर में लक्ष्मी माँ की प्रतिमा के समक्ष खुशबूदार अगरबत्ती जलाएं और प्रार्थना करें। ये आसान उपाय आपको हर तरह से समृद्धि दिलाएगा।
व्यापार में अस्थायी लाभ पाने के लिए कुत्ता, गाय और कौवों को रोटी जरूर खिलाएं। आप नींबू और हरी मिर्च के प्रयोग से भी अपने व्यापार व कारोबार को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए सात हरी मिर्च और सात नींबू लेकर माला बनाएं और उसे दुकान में वहां पर टांगे जहां ग्राहक की निगाहें पड़े। ये बहुत ही आसान सा उपाय है, इसके आपको काफी अच्छे परिणाम मिलेंगे। आप कच्चे सूत के प्रयोग से भी अपने व्यापार में तरक्की पा सकते हैं। एक कच्चे सूत को केसर के घोल में भिगोकर रंग दें और फिर इसे अपने कार्य स्थल पर बांध दें। ऐसा करने से व्यापार में सफलता मिलती है। कार्य क्षेत्र पर जाते वक्त अपने इष्ट देव का ध्यान करें और कोई सुगंधित इत्र लगाएं। ऐसा करने से व्यापार में सफलता मिलेगी। कपूर और रोली को जलाकर उसकी राख को एक कागज में रख लें और उसे अपनी दुकान या घर के उस स्थान पर रखें जहां आप अपना धन रखते हैं। लड़ाई झगड़े व कलेश वाले घरों में लक्ष्मी का निवास नहीं होता है। ऐसे में घर में शांति व प्रेम बनाए रखें। शाम के समय सोए नहीं, साथ ही झाड़ू भी न लगाएं, क्योंकि ऐसा करने से लक्ष्मी रुष्ट हो जाती है। पूजा स्थल पर दीपक जरूर जलाएं। एक नारियल को चमकीले लाल नए कपड़े में लपेटकर घर और व्यापार स्थल के पूजा स्थान अथवा तिजोरी में रखें। इसमें रोजाना धूप या अगरबत्ती दिखाने से भी व्यापार में लाभ मिलता है। कार्य क्षेत्र पर सफलता के लिए किसी सफल व्यक्ति को अपना आदर्श बना लें और उस व्यक्ति की तस्वीर अपने कक्ष में लगाएं। रोजाना समय निकालकर उस व्यक्ति के जीवन के बारे में अध्ययन करें और खुद को उसके बराबर लाने की योजना बनाएं। व्यापारिक स्थल के पूजा घर में स्फटिक श्री यंत्र और एकाक्षी नारियल स्थापित करके प्रतिदिन गुलाब की सुगंधित अगरबत्ती से पूजा करने से व्यापार में निश्चित सफलता प्राप्त होती है। व्यापार में मंदी आ जाने पर किसी भी साफ शीशी में सरसों का तेल भरे और उसे किसी बहती नदी या तालाब के जल में प्रवाहित कर दें। व्यापार फिर से उठने लग जाएगा।
शुक्ल पक्ष में किसी भी दिन अपनी फैक्ट्री या दुकान के दरवाजे के बाहर दोनों तरफ थोड़ा सा गेहूं का आटा रख दें। ध्यान रहे, इस कार्य को करते वक्त किसी की नज़र आप पर न पड़े। कारोबार में नुकसान या झगड़े की स्थिति होने पर अपने वजन के बराबर कच्चा कोयला लेकर पानी में प्रवाहित कर दे। ऐसा करने से अवश्य लाभ होगा। व्यापार को बढ़ाने के लिए शनिवार को पीपल के पेड़ से एक पत्ता तोड़ लाएं, उसे धूप बत्ती दिखाकर अपनी दुकान की गद्दी जिस पर आप बैठते हैं उसके नीचे रख दें। सात शनिवार तक लगातार ऐसा ही करें। जब गद्दी के नीचे सात पत्ते इकट्ठे हो जाएं तो उन्हें एक साथ किसी तालाब या कुएं में बहा दें। आपका व्यवसाय चल निकलेगा। किसी ऐसी दुकान जो काफी चलती हो, वहां से लोहे की कोई कील या नट आदि शनिवार के दिन खरीद कर ले आएं। काली उड़द के 10-15 दानों के साथ उसे एक शीशी में रख लें। धूप दीप से पूजा कर ग्राहकों की नजरों से बचाकर दुकान में रख लें। व्यवसाय खूब चलेगा। शनिवार को सात हरी मिर्च और सात नींबू की माला बनाकर दुकान में ऐसे टांगें कि उस पर ग्राहक की नजर पड़े। व्यवसाय स्थल पर किसी भी प्रकार की समस्या हो तो वहां श्वेतार्क गणपति तथा एकाक्षी श्रीफल की स्थापना करें और फिर नियमित रूप से धूप दीप आदि से पूजा करें तथा सप्ताह में एक बार मिठाई का भोग लगाकर प्रसाद यथासंभव अधिक से अधिक लोगों को बांटें। चाहे तो भोग नित्य प्रति भी लगा सकते हैं। वास्तु दृष्टिकोण। दोस्तों, धन समृद्धि के देवता कुबेर का स्थान उत्तर दिशा में होता है और उत्तर दिशा का प्रतिनिधि बुध ग्रह होता है। इसे में घर की उत्तर दिशा के दोषपूर्ण होने से मनुष्य की बुद्धि भ्रमित हो सकती है, जिससे वह समय पर निर्णय लेने में खुद को असहज महसूस कर सकता है। इतना ही नहीं, ऐसा होने से मनुष्य की आर्थिक उन्नति में भी बाधाएं आने लगती है। इसलिए व्यापार करने वाले जातक को अपने व्यवसायिक प्रतिष्ठान के लिए उत्तर दिशा को दोष मुक्त रखना चाहिए ताकि उसकी अधिक से अधिक उन्नति हो सके। इसके लिए उन्हें उत्तर दिशा की दीवार पर हरे रंग के तोते की तस्वीर अवश्य लगानी चाहिए, क्योंकि हरा रंग बुध रंग का होता है।
उत्तर दिशा में हरे रंग के तोते की तस्वीर लगाने से वहां का दोष समाप्त हो जाता है और मनुष्य को शुभदायी फल प्राप्त। दोस्तों, अब टोटके से अलग हटकर आपको बताएंगे कि आप अपने दुकान पर ग्राहकों की कैसे तांता लगा सकते हैं। दोस्तों, आपको बाजार में अपनी दुकान को ध्यान आकर्षित करने योग्य बनाना चाहिए। आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि ग्राहक आपके ब्रांड के बारे में जाने और उत्पादों को कहां से प्राप्त करना है यह भी जाने। एक अच्छे स्थान पर अपनी भौतिक उपस्थिति को दूसरों से ज़्यादा स्पष्ट बनाएं ताकि ज़्यादा लोगों का ध्यान आपके दुकान के तरफ जाए और ग्राहकों की आवाजाही बढ़े। ब्रांड जागरूकता का निर्माण करने के लिए स्थानीय विपणन रणनीतियों को चुनें। स्थानीय अखबारों में विज्ञापन देना या प्रत्यक्ष मेल करना इस मामले में रचनात्मक हो सकता है। शुरुआत में आपको केवल अपने ब्रांड के विषय में जागरूकता बढ़ाना है और स्थानीय लोगों के दिमाग में एक छवि बनाना है। दोस्तों, ग्राहक जो चाहते हैं उन्हें वही दें। अपनी दुकान में सबसे अधिक मांग वाले उत्पाद रखकर ग्राहकों की ज़्यादा आवाजाही सुनिश्चित करें। जब ग्राहकों को यह समझ में आएगा कि आपकी दुकान वह जगह है जहां चाहे गए उत्पाद निश्चित तौर पर उपलब्ध हैं, तो आपकी दुकान में लोगों की आवाजाही अपने आप ही बढ़ जाएगी। आपको यह भी पता करना आवश्यक है कि आप ग्राहक को उत्पादों और सेवाओं से खुश रख रहे हैं या नहीं। दोस्तों, आप हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि आप जो उत्पाद ग्राहकों को दे रहे हैं उस उत्पाद से ग्राहक खुश है या नहीं। ग्राहक निष्ठा कार्यक्रम, निष्ठावान ग्राहकों के लिए योजना बनाएं और उन्हें लंबे समय तक अपने साथ बनाए रखें। ग्राहकों का बार बार आना एक सफल उद्यम की नींव या आधार है। ग्राहक निष्ठा को प्रोत्साहित करने से यह सुनिश्चित होगा कि बार बार आने वाले ग्राहकों की संख्या समय के साथ कई गुना बढ़ेगी। ग्राहकों को अपनी दुकान में फिर से बुलाने और निष्ठा का विशेष लाभ प्राप्त करने के लिए छूट और ऑफर दें। जमीनी कार्य, अपनी दुकान में लोगों की आवाजाही बढ़ाने के लिए अपने उत्पादों के नमूने दें या अपनी सेवाओं का प्रदर्शन करें। यह उन चीज़ों को प्रचलित करने का बहुत अच्छा तरीका है जो आप अपने ग्राहकों की सेवा में प्रस्तुत करना चाहते हैं। इस तरीके से आप अपने ब्रांड दृश्यता बढ़ा सकते हैं। स्थानीय भागीदार, ऐसे भागीदारों को ढूंढें जिनका आपके व्यवसाय से नज़दीकी या दूर का संबंध हो, जिससे इस प्रक्रिया में आपसी लाभ मिल सके। सामने के भाग को साफ रखें। प्रवेश द्वार को साफ करके और सजाकर अत्यधिक आकर्षक बनाएं। प्रवेश द्वार को अत्यधिक आकर्षक बनाने से आपको प्रतिस्पर्धा में बढ़त मिलेगी। ग्राहकों की ऑनलाइन आवाजाही बढ़ाने के लिए सुझाव। दोस्तों, आप ऑनलाइन ग्राहकों की आवाजाही कैसे बढ़ा सकते हैं, चलिए अब हम आपको बताते हैं। बिग डाटा की मदद से अपने पिछले ग्राहकों की छोटी से छोटी जानकारी पर नज़र रखना आपके लिए आगामी वर्षों में बहुत उपयोगी साबित हो सकता है। बहुमूल्य ग्राहकों की जानकारी जैसे उनकी पसंद और नापसंद के बारे में जानकारी रखने से और उसका अच्छे से उपयोग करने से ग्राहक खुश और संतुष्ट हो सकते हैं। यह दृष्टिकोण पिछले ग्राहकों को बनाए रखेगा और उन्हें निष्ठावान बनाएगा। मौखिक माध्यम से प्रचार। दोस्तों, अधिक से अधिक ग्राहकों की आवाजाही बढ़ाने के लिए मौखिक प्रचार सबसे शक्तिशाली तरीका है। विभिन्न माध्यमों से ग्राहकों को खुश रखें, जिससे वह आपके संतोषजनक उत्पादों और सेवाओं के बारे में दूसरों को बताने के लिए प्रेरित होंगे। प्रश्नों या मुद्दों के त्वरित उत्तर देने से ग्राहक समर्थन के विषय में मजबूत छवि बनेगी। जब ग्राहक सकुशल और सुरक्षित महसूस करेंगे तो वह आपके साथ खरीदारी की प्रक्रिया को दोहराएंगे। सामाजिक मीडिया विपणन। दोस्तों, सार्वजनिक मंचों और सामाजिक मीडिया वेबसाइट्स पर सबसे ज़्यादा आवाजाही देखी जा सकती है। यही वह जगह है जहां आप अपनी पहचान बनाने के लिए ऑनलाइन व्यावसायिक प्रोफाइल बना सकते हैं। ऑनलाइन विपणन सेवा प्रदाता द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले सामाजिक मीडिया विपणन साधन यह सुनिश्चित करेंगे कि ग्राहकों की ज़रूरतों के बारे में जानकारी प्राप्त करके आपका व्यवसाय उन विशिष्ट ग्राहकों की ओर ही लक्षित किया जाए। ग्राहकों को व्यक्तिगत रूप से लक्षित करने के लिए मीडिया विपणन एक उपयुक्त तरीका है।
विज्ञापन और ऑनलाइन सामग्री यहाँ पर सबसे अच्छे साधन हैं। निष्ठा कार्यक्रम डिजाइन करना। उन मूल्यवान ग्राहकों का पता लगाइए जिन्होंने आपके ऑनलाइन स्टोर से खरीदारी प्रक्रिया दोहराई है। आपकी सेवाओं की प्रशंसा करके दूसरों को आकर्षित करने और ज़्यादा संव्यवहार करने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करने के लिए निष्ठा कार्यक्रम डिजाइन कीजिए। माहौल। व्यवसाय के ऑनलाइन प्रोफाइल की सजावट शांतिदायक और आकर्षक होनी चाहिए। यह वैशिष्ट्य आवाजाही बनाए रखेगा और समय के साथ ज़्यादा आवाजाही आकर्षित करेगा। मुनासिब वेबसाइट का डिजाइन करना। एक सुरक्षित और मजबूत लेकिन सुंदर आधिकारिक वेबसाइट बनाएं ताकि उत्सुक ग्राहक आपके व्यवसाय को ढूंढ सके। अपनी वेबसाइट की पृष्ठ रैंकिंग बढ़ाने के लिए और खोजे गए पृष्ठों के शीर्ष परिणामों में आने के लिए एसईओ साधनों से ज़्यादा से ज़्यादा मदद लें। दोस्तों, अपने स्टोर में लोगों की आवाजाही बढ़ाने के लिए जो हमने आपको बातें बताई है उसका पालन करें। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, आपसे एक छोटा सा अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें तथा घंटा को भी दबा दें, जिससे हमारे वीडियो मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद।